Hello and welcome everyone, hope you all are doing great. तो आज मैं यहाँ पर एक अनस्टिच टॉप के ऊपर पेंटिंग करने वाली हूँ। तो सबसे पहले Dress के नीचे आप इस तरीके की कार्डबोर्ड यूज़ कर सकते हैं या फिर आप आर्ट पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा पतले टाइप का कपड़ा यूज़ करते हैं ना तो फ्रेम का यूज़ ज़रूर करें, नहीं तो बैक साइड पे कलर बहुत ही ज़्यादा आ जाएगी और कपड़ों के ऊपर बचेगा कुछ भी नहीं। तो ये एक पुराना टाइप का, ये मेरी मम्मी की एक साड़ी है, बहुत पुरानी है और अभी मम्मी यूज़ भी नहीं करती है, तो मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा। और इसके ऊपर जो आई मीन जो आ, ये शायद संस्कृत है, तो मैं आज इसको ही लिखने वाली हूँ Dress के ऊपर। तो सबसे पहले स्केल से इस तरीके से मार्क कर लीजिए सारे लाइंस, आपको जितना आ, मैं यहाँ पूरे ऑल ओवर Dress के ऊपर पेंटिंग I mean लिखने वाली हूँ। तो इसलिए अगर आप चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा लाइन नहीं, बस दो तीन लाइन, तो भी आप दो तीन लाइन ही आउटलाइन बना सकते हैं। और इस लाइन को पहले एकदम लाइट करके मार्क करें। तो आज मैं यहाँ ये फेविक्रिल की जो ये ब्लैक आउटलाइनर है, थ्री डी आउटलाइनर, इसको मैं यूज़ करने वाली हूँ और सिर्फ ब्लैक कलर, बट आप कोई भी ब्रांड की कलर यूज़ कर सकते हैं। मार्केट में बहुत ईजीली आपको मिल जाएगी या फिर आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे भी आपको मिल जाएगी। ये मैंने रिसेंट अमेज़ॉन से ही, हाँ ये मैंने अमेज़ॉन से ही रिसेंट इसको ली थी। बट मुझे कैमल की बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है क्योंकि उसमें ट्यूब में बहुत आई I mean mean, उसको प्रेस करने में उंगली में दर्द नहीं होता है, बहुत स्मूथ होती है। तो इस तरीके से मैं लिखूँगी, ये देख देख के मैं लिख रही हूँ इसलिए थोड़ी टाइम लग रही है। ये मुझे लगा कुछ अलग कुछ होगा, कुछ यूनिक कुछ, इसलिए मैं ट्राई कर रही हूँ ये पहली बार। आप वीडियो में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको ये आइडिया कैसी लगी और आप किस टाइप की डिज़ाइन देखना पसंद करते हो वो भी ज़रूर बताना। तो ये सारे लाइन मैंने यहाँ पर कोई पेंसिल से पहले लिख के मैं नहीं कर रही हूँ, बट आप पहले अगर आप चाहते हैं कि पहले पेंसिल से लिख के उसके बाद आप उसके ऊपर इस तरीके से कलर से लिखेंगे तो भी आप कर सकते हैं। बट थ्री डी आउटलाइनर अगर आप यूज़ करेंगे ना तो लिखने की I think ज़रूरत नहीं है। एकदम नई है तो पहली बार एक दो बार पुरानी Dress के ऊपर ट्राई करके उसके बाद नई Dress के ऊपर ट्राई करें। और अगर आपके पास थ्री डी आउटलाइनर नहीं है तो फिर आप ज़ीरो नंबर की राउंड ब्रश ब्रश और एक्रेलिक कलर से आ, कोई भी ब्रांड के एक्रेलिक कलर से आप इसको लिख सकते हैं। तो ये धीरे धीरे टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा <laughs> बट ये एकदम यूनिक है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। ऑनेस्टली मैं Dress ये टॉप पहन के मैं कैसी लग रही हूँ मैं वीडियो की एंड पे ज़रूर दिखाऊंगी आपको। बहुत मुझे पर्सनली बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है और कुछ यूनिक है इसलिए और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है।
और ये कलर आफ्टर वॉश कुछ भी नहीं होता है, आ, कुछ नहीं, आप इस तरीके की कलर रहेंगे, बहुत बहुत दिन आप रख सकते हैं इस कलर को सेम इस तरीके से। और एक बात मैं यहाँ पर अनस्टिच Dress के ऊपर कर रही हूँ, इसलिए आप देख सकते हैं मैंने साइड पे थोड़ी सी आ, क्योंकि स्टिचिंग के टाइम थोड़ी सी कपड़ा आ जाएगी तो इसलिए मैंने आ, थोड़ी सी स्पेस छोड़ के कर रही हूँ। आप रेडी टॉप के ऊपर या फिर Dress के ऊपर करते हैं ना तो आ, ऐसे स्पेस छोड़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर सारे जो कपड़ों के ऊपर सारे जो अक्षर था तो एग्जैक्ट तो नहीं हो रहा है आ, क्योंकि कुछ कुछ टफ भी है, तो इसलिए मैंने जो जो वर्ड इजी लग रहा है मैं उसको ही लिख रही हूँ। <laughs> और आप इस तरीके से आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं या फिर बंगाली, जो कि मेरी मदर टंग है <laughs> उससे भी लिख सकते हैं। मैं बंगाली में भी दिखाऊंगी आ, कुछ दिन बाद, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड्स ने रिक्वेस्ट भी की थी। आ, तो ये मुझे एकदम यूनिक लगा और सब ट्राई कर सकते हैं, इसलिए मैं पहले ये दिखा रही हूँ। और ये कलर के ऊपर ब्लैक आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। येलो के ऊपर रेड भी बहुत ही अच्छा लगेगा, रेड या फिर ऑरेंज बहुत अच्छा लगेगा, ब्लैक के ऊपर वाइट भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये थ्री डी आउटलाइनर अगर आपके ख़त्म हो जाए इसके अंदर कलर, तो इसके अंदर आप फिर से एक्रेलिक कलर डाल के आप फिर से यूज़ कर सकते हैं। मैं इस तरीके से बहुत ज़्यादा दिन यूज़ करती हूँ क्योंकि इसमें कलर ज़्यादा नहीं रहते तो क्या करें। <laughs> और इसको आप पेंटिंग के बाद 24 आवर्स के बाद आप इसको एक बार बैक साइड पे एक बार प्रेस कर लेना और कुछ नहीं करना है। उसके बाद 72 आवर्स के बाद अगर आपको लगे कि वॉश करना ज़रूरी है तो ही वॉश करें, नहीं तो ऐसे ही छोड़ दीजिए, कोई ज़रूरत नहीं है। और हाथ से ही वॉश करें हमेशा, कोई भी माइल्ड डिटर्जेंट या फिर इजी या फिर शैम्पू के साथ। और डिज़ाइन के ऊपर ये जो हमने कलर किया है ना, तो इसके ऊपर कभी भी स्क्रब ना करें, तो और कभी भी इसके ऊपर प्रेस ना करें, हमेशा इसके बैक साइड पे करें, तो फिर आपकी कलर बहुत ही ज़्यादा दिन लॉन्ग लास्टिंग होगी। और कड़े धूप में मत सुखाइए, एकदम शेडो में सुखाइए, मशीन के अंदर बिल्कुल ना डालें। तो इस तरीके की वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी आई मीन आज की वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। और इस तरीके की वीडियो मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगी, आप देख सकते हैं और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री है। तो इस तरीके से ना बाकी की हम मैं कंप्लीट कर लूँगी। अभी बस इतना कुछ बचा है, अभी हुआ है, अभी बहुत सारे बाकी है तो मैं उसको भी कंप्लीट कर लूँगी। ये देखिए कितने सारे बाकी है। तो ये देखिए मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया है, है ना बहुत खूबसूरत। Thank you so much for watching this video. Have a very good day. Take care. Bye bye. See you soon.